ताज्जुब होता है जब इस तरह का बयान सिर्फ इसलिए दिया जाता है अदद एक सीट के लिए। कि caste census की मांग करिए आप, आप उस घटक दल हैं, हम लोग भी मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक केंद्र की बहरी और गूंगी सरकार नहीं सुन रही है कि मुंह से तो निकल नहीं रहा है, क्यों कहीं कहीं एक सीट मेरा लू मतलब वो भी ना मिले। अब तो ये एक्सपोज हो चुके हैं, सदन के अंदर हम साथ में हैं और सदन के बाहर इस सर्वे को रुकवाने के लिए क्या नहीं कुचक्र रचा गया। कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस होने वाला है। सबसे बड़ी जो समस्या होने वाली है अनुसूचित जाति समाज के साथ जो परिसीमन बाधित होने वाला है। केंद्र की सरकार ने तो caste census कराया नहीं, उसके, उसका अभाव पूरे मुल्क में है। हमारी सरकार थोड़े उनके भरोसे बैठ करके रहती, तो गए हुए खुद का भला करने के लिए, खुद के परिवार का भला करने के लिए, अपने पुत्र का वो भला कर कैसे कर सके उसके लिए। हाई कोर्ट में इन्होंने इस सर्वे को रुकवाने के लिए क्या षड्यंत्र रचा? इन लोगों ने supreme court में जाकर के सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जब अपियर हुए तो ये देश के सामने तो ये एक्सपोज हो गए कि केंद्र सरकार इस सर्वे को रुकवाने के लिए अपियर हुई हुई है। तमाम मुल्कों ने, अस्सी मुल्कों ने सेंसस करा लिया, पाकिस्तान जैसा गरीब देश सेंसस करा लिया, ये ये विश्व गुरु बनने का दावा करते हैं, पांचवी इकोनॉमी स्ट्रांग इकोनॉमी बनने का ये दावा करते हैं। क्या इस सोच के साथ आप विश्व गुरु बनेंगे?
नमस्कार, आप देख रहे हैं the activist और मैं हूं आपके साथ अमन। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi ट्वीट किए हैं और ट्वीट में कह रहे हैं कि बिहार में जो जाति आधारित गणना हुआ है, जो उसकी रिपोर्ट आई है, उसके खिलाफ वो जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जितने भी मंत्रिमंडल में, nitish kumar के मंत्रिमंडल में शामिल लोग हैं, मंत्री हैं, उनको इस्तीफा दिला करके फिर से जनसंख्या के अनुसार से नियुक्ति किया जाए। हमारे साथ jdu के प्रदेश प्रवक्ता अंजुम आरा है। कैसे देख रहे हैं Jitan Ram Manjhi को बयान को आप?
देखिए, आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी अनुभवी नेता हैं, बड़े नेता हैं, यहाँ के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ताज्जुब होता है जब इस तरह का बयान सिर्फ इसलिए दिया जाता है ताकि वो भाजपा नेताओं को, मोदी शाह को खुश कैसे वो कर सकते हैं, किस बात के लिए, मदद अदद एक सीट के लिए। वो मैं इसलिए कह रही हूँ कि इन्हें तो मांग करनी चाहिए थी कि caste census कराया जाए, लेकिन मुंह से तो निकल नहीं रहा है, क्यों कहीं कहीं एक सीट मेरा लू मतलब वो भी ना मिले। इनको मांग करना चाहिए था कि हम लोग मांग करते रहे हैं कि स्वर्गीय दशरथ मांझी जी को भारत रत्न मिले, एक बार भी उन्होंने मुंह नहीं खोला। आप तो एनडीए के के आप घटक दल अब हो चुके हैं, आपको तो मजबूती से इस बात को रखना चाहिए था मांग कि दशरथ मांझी जी को भारत रत्न मिले, लेकिन आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी मुंह नहीं खोलेंगे। क्यों? क्योंकि वो एक अदद सीट कहीं उनका वह से वो खारिज ना हो जाए। तो आदरणीय Jitan Ram Manjhi जी को मैं ये कहना चाहती हूँ कि caste census की मांग करिए आप, आप उस घटक दल हैं, हम लोग भी मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक केंद्र की बहरी और गूंगी सरकार नहीं सुन रही है। कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस होने वाला है। सबसे बड़ी जो समस्या होने वाली है अनुसूचित जाति समाज के साथ जो परिसीमन बाधित होने वाला है, उससे सबसे ज्यादा अगर कोई प्रभावित होगा तो अनुसूचित जाति समाज प्रभावित होगा परिसीमन नहीं होने से।
तो उनको तो मांग करनी चाहिए कि समाज के, के साथ के, का कैसे वो भला हो सके, राजनीतिक रूप से सोशियो इकोनॉमिक प्लेटफॉर्म पे ये समाज कैसे मजबूत हो सके। आप तो केंद्र के सरकार में हैं, लेकिन इसकी वो मुंह नहीं खोलेंगे क्योंकि उनको, उनको तो गए हुए खुद का भला करने के लिए, खुद के परिवार का भला करने के लिए, अपने पुत्र का वो भला कर सक-, कैसे कर सके उसके लिए। तो वही वक्तव्य देंगे जिससे bjp और केंद्र की सरकार वो खुश हो सके। तो लगे हुए हैं खुश करने की पॉलिसी में।
nitish kumar से गुहार लगाएं, क्या हो पाएगा ये इस तरह का?
देखिए, ये जो बिहार का कास्ट सर्वे रिपोर्ट आया है ना, इस पे किसी को भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज़ादी के 1931 के बाद से बिहार और नीतीश सरकार, ये पहली सरकार है, ये पहला प्रांत है जिसने caste census करा करके, सर्वे करा करके रिपोर्ट को पब्लिश किया है। और इसका उद्देश्य ही यही है कि जो डिप्राइव सेक्शन, जिसकी जितनी आबादी है, पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित या फिर और वंचित और गरीब तबका जो है, जिनका जो रेशियो आया है उस अनुपात में अफर्मेटिव एक्शन और लिया जा सके, ताकि ह्यूमन डेवलपमेंट को और हम बना सके, आगे बढ़ा सके और बिहार को विकसित बिहार बनाने के लिए ज़रूरी है। तो माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी को जो करना था वो उन्होंने किया है और जो आगे करना है वो करेंगे, इसकी चिंता उनको नहीं करनी है। उनको तो चिंता इस बात की होनी चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस होने वाला है, परिसीमन बाधित होने वाला है, मजबूत होकर के सवाल उठाइए केंद्र की सरकार से, मांग करिए केंद्र की सरकार से कि caste census कराओ। उनको तो ये करना चाहिए था। राजनीति काहे के लिए कर रहे हैं? bjp को खुश करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है एक सीट के लिए।
जब से मतलब ये तो हुआ है तो कुछ लोग कह रहे हैं कि 500 रुपया करोड़ मतलब बेफिजूल का खर्चा कर दिए हैं, इसे कोई फ़ायदा नहीं होगा जाति आधारित गणना।
देखिए, जो लोग भी ये बात बोल रहे हैं निश्चित रूप से वो पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए लोग हैं। जब इस बात पे निर्णय सर्वसम्मति से दोनों सदनों से ये लिया गया फैसला था, उस वक्त ये बात उन्होंने क्यों नहीं कहा था? उस वक्त तो इन्होंने कहा कि बिहार में जो सर्वे हो रहा है उसके साथ हम हैं, बार बार कहा कि सदन के अंदर कहा कि हम साथ हैं, हम चाहते हैं ये सर्वे हो, तभी सर्वसम्मति बन पाई। और जब हमारी सरकार ने ये सर्वे कराना शुरू किया तो ये आप लोगों ने भी देखा कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी या और इसके जो लोग हैं, एनडीए के घटक दल के लोग, ये तमाम लोग इस सर्वे के विरोध में आ गए। और हाई कोर्ट में इन्होंने इस सर्वे को रुकवाने के लिए क्या षड्यंत्र रचा? इन लोगों ने supreme court में जाकर के सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जब अपियर हुए तो ये देश के सामने तो ये एक्सपोज हो गए कि केंद्र सरकार इस सर्वे को रुकवाने के लिए अपियर हुई हुई है और झूठे हलफनामा के साथ solicitor general, general of India appear होते हैं और दूसरे दिन अप-, अपने उस झूठे स्टेटमेंट को वहां से वो हटाते हैं। तो देश की जनता के सामने ये एक्सपोज हो चुके हैं कि ये अति पिछड़ा पिछड़ा दलित, वंचित, शोषित गरीबों के कल्याण के लिए नहीं ये काम करना चाहते, ये नहीं चाहते हैं कि इनकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन हो उसमें सुधार हो सके, इसलिए बारंबार ये इस तरह का वक्तव्य दे रहे हैं। अब तो ये एक्सपोज हो चुके हैं, सदन के अंदर हम साथ में हैं और सदन के बाहर इस सर्वे को रुकवाने के लिए क्या नहीं कुचक्र रचा गया।
छः अक्टूबर का के supreme court में इसमें मतलब डेट भी है।
हाँ ठीक है, हम लोग तो कोर्ट का जो भी ऑर्डर होता है उसको हम लोग ओबे ओबे करते हैं। नगर निकाय चुनाव था, आपने देखा कि उस नगर निकाय चुनाव में भी किस तरह से उसको रोकने का प्रयास किया गया, और जो हम लोगों ने आरक्षण दिया था उसी आरक्षण के आधार पे चुनाव ऑनरेबल हाई कोर्ट के आदेशानुसार हम ये चुनाव हुए थे, म्यूनिसिपैलिटी और कॉरपोरेशन के जो नगर निकाय चुनाव होते। तो भारतीय जनता पार्टी लाख कुचक्र कर ले कि हमारी सरकार की जो नीति है और नियत है वो यही है कि डिप्राइव, वंचित और शोषित तमाम गरीब तबकों को एक अफर्मेटिव एक्शन, और अफर्मेटिव एक्शन लेने के लिए साइंटिफिक डाटा चाहिए, और साइंटिफिक डाटा तभी होगा जब आपके पास सर्वे हो, उसका रिपोर्ट हो। केंद्र की सरकार ने तो caste census कराया नहीं, उसके, उसका अभाव पूरे मुल्क में है। हमारी सरकार थोड़े उनके भरोसे बैठ करके रहती। जब उन्होंने कह दिया कि हम caste census नहीं कराएंगे, राज्य चाहे प्रांत चाहे तो अपने साधन संसाधन पे करा सकती है। हमारी सरकार ने इस पूरे देश में, बिहार ही वो प्रदेश है जहां अपने साधन संसाधन पे हमने सेंसस कराया ताकि इन तमाम लोगों को सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को अपलिफ्ट करने के लिए हम अफर्मेटिव एक्शन ले सकें।
अब जनसंख्या के अनुसार क्या आरक्षण मिलेगा लोगों को? क्योंकि अगर हम बात कर लें दलित समुदाय की तो उनके आरक्षण अभी सोलह प्रतिशत है, जबकि उनकी आबादी बीस परसेंट है।
देखिए, बिल्कुल हमारी पार्टी की और हमारे नेता की इस पे स्पष्ट उनकी सोच है कि आरक्षण का दायरा बढ़ना चाहिए, लेकिन आरक्षण जो विषय है वो कॉन्स्टिट्यूशनल विषय है, वो स्टेट का विषय है नहीं। तो हमारी तो ये मंशा है ही और हमारी स्पष्ट एक सोच है कि आरक्षण का दायरा बढ़ना चाहिए।
पूरे देश में जाति आधारित गणना का मांग करते हैं।
निश्चित रूप से caste census तो हमारी मांग रही है, वो caste census हमारी मांग रही है, क्योंकि अगर ये सेंसस नहीं हो रहा है तो सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस मुल्क में आने वाला है। तमाम मुल्कों ने, अस्सी मुल्कों ने सेंसस करा लिया, पाकिस्तान जैसा गरीब देश सेंसस करा लिया, ये ये विश्व गुरु बनने का दावा करते हैं, पांचवी इकोनॉमी स्ट्रांग इकोनॉमी बनने का ये दावा करते हैं, क्या इस सोच के साथ आप विश्व गुरु बनेंगे? तो caste census तो हमारी मांग है, इसको तो केंद्र की सरकार इसमें मुंह नहीं खोल रही है, क्योंकि ये नहीं चाहती है कि पिछड़ा अति पिछड़ा दलितों का, वंचितों, शोषितों, गरीबों का उनका वाजिब हक, उनका संवैधानिक हक उन्हें मिल सके।
तो ये थे हमारे साथ jdu के प्रदेश प्रवक्ता अंजुम आरा जी, जो साफ कहे हैं कि अपने फ़ायदे के लिए jitan ram manjhi बयान देते हैं और वो एक सीट के लिए इस तरह का बयान देते हैं, अपने बेटे को आगे करने के लिए इस तरह का बयान देते हैं और पूरा देश में जाति आधारित गणना होना चाहिए। तमाम सवालों का जवाब हम इनसे लिए हैं। आपकी क्या प्रतिक्रिया है वो नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पे देखना शेयर कर लें, यूट्यूब पे देखना चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।